नमस्कार। आज जो पाठ हम पढ़ने जा रहे हैं वह है सुमिरिनी के मनके, और इस पाठ में तीन लघु निबंध हैं, बालक बच गया, घड़ी के पुर्जे और ढेले चुन लो। बालक बच गया निबंध का मूल प्रतिपाद्य है शिक्षा ग्रहण करने की सही उम्र। लेखक मानता है कि हमें व्यक्ति के मानस के विकास के लिए शिक्षा को प्रस्तुत करना चाहिए, शिक्षा के लिए मनुष्य को नहीं। हमारा लक्ष्य है मनुष्य और मनुष्यता को बचाए रखना, क्योंकि मनुष्य बचा रहेगा तभी वह समय आने पर शिक्षित किया जा सकेगा। लेखक ने अपने समय की शिक्षा प्रणाली और शिक्षकों की मानसिकता को प्रकट करने के लिए अपने जीवन के अनुभव को हमारे सामने अत्यंत व्यावहारिक रूप में रखा है। लेखक ने इस उदाहरण से यह बताने की कोशिश भी की है कि शिक्षा हमें बच्चे पर लादनी नहीं चाहिए, बल्कि उसके मानस में शिक्षा की रुचि पैदा करने वाले बीज डाले जाएं। सहज पके सो मीठा होए, ये आप समझ ही गए होंगे। घड़ी के पुर्जे जो निबंध है, लघु निबंध, उसमें लेखक ने धर्म के रहस्यों को जानने पर धर्म उपदेशकों द्वारा लगाए गए प्रतिबंधों को घड़ी के दृष्टांत द्वारा बड़े ही रोचक ढंग से प्रस्तुत किया है। और जो तीसरा लघु निबंध है उसमें ढीले चुन लो, लोक विश्वासों में निहित अंधविश्वासी मान्यताओं पर चोट की गई है। तीनों निबंध समाज की मूल समस्याओं पर विचार करने वाले हैं और इनकी भाषा शैली सरल, बोलचाल की भाषा होते हुए भी गंभीर ढंग से अपने विषय को प्रस्तुत करती है। सुमिरिनी के मनके पाठ का पहला लघु निबंध बालक बच गया। एक पाठशाला का वार्षिकोत्सव था, मैं भी वहां बुलाया गया था। वहां के प्रधानाध्यापक का एकमात्र पुत्र, जिसकी अवस्था आठ साल की थी, आठ वर्ष की थी, बड़े लाड़ से नुमाइश में मिस्टर हादी के कोल्हू की तरह दिखाया जा रहा था। उसका मुंह पीला था, आंखें सफेद थीं, दृष्टि भूमि से उठती नहीं थी। प्रश्न पूछे जा रहे थे, उनका वह उत्तर दे रहा था। धर्म के दस लक्षण वह सुना गया, नौ रसों के उदाहरण दे गया। पानी के चार डिग्री के नीचे शीतता में फैल जाने के कारण और उसे मछलियों की प्राण रक्षा को समझा गया। चंद्र ग्रहण का वैज्ञानिक समाधान दे गया। अभाव को पदार्थ मानने न मानने का शास्त्रार्थ कह गया। और इंग्लैंड के राजा आठवें हेनरी की स्त्रियों के नाम और पेशवाओं का कुर्सीनामा सुना गया। यह पूछा गया कि तू क्या करेगा? बालक ने सीखा सिखाया उत्तर दिया कि मैं यावज्जन्म लोक सेवा करूंगा। सभा वाह वाह करती सुन रही थी। पिता का हृदय उल्लास से भर रहा था। एक वृद्ध महाशय ने उसके सिर पर हाथ फेरकर आशीर्वाद दिया और कहा कि तू जो इनाम मांगे वही दें। बालक कुछ सोचने लगा। पिता और अध्यापक इस चिंता में लगे कि देखें ये पढ़ाई का पुतला कौन सी पुस्तक मांगता है। बालक के मुख पर विलक्षण रंगों का परिवर्तन हो रहा था। हृदय में कृत्रिम और स्वाभाविक भावों की लड़ाई की झलक आंखों में दिख रही थी। कुछ खांस कर गला साफ करके नकली पर्दे के हट जाने पर स्वयं विस्मित होकर बालक ने धीरे से कहा, लड्डू। पिता और अध्यापक निराश हो गए। इतने समय तक मेरा श्वास घुट रहा था, अब मैंने सुख से सांस भरी। उन सब ने बालक की प्रवृत्तियों का गला घोंटने में कुछ उठा नहीं रखा था, पर बालक बच गया। उसके बचने की आशा है, क्योंकि वह लड्डू की पुकार जीवित वृक्ष के हरे पत्तों का मधुर मरमर था, मरे काठ की अलमारी की सुर्द खाने वाली खड़खड़ाहट नहीं। अब सुनते हैं दूसरा लघु निबंध, घड़ी के पुर्जे। धर्म के रहस्य जानने की इच्छा प्रत्येक मनुष्य ना करे, जो कहा जाए वही कान ढलका कर सुन ले। इस सतयुगी मत के समर्थन में घड़ी का दृष्टांत बहुत तालियां पिटवा कर दिया जाता है। घड़ी समय बताती है। किसी घड़ी देखना जानने वाले से समय पूछ लो और काम चला लो। यदि अधिक करो तो घड़ी देखना स्वयं सीख लो, किंतु तुम चाहते हो कि घड़ी का पीछे का खोल कर देखें, पुर्जे गिन लें, उन्हें खोलकर फिर जमा कर दें, साफ करके फिर लगा लें, यह तुमसे ना होगा। तुम उसके अधिकारी नहीं। यह तो वेद शास्त्रज्ञ धर्माचार्यों का ही काम है कि घड़ी की पुर्जे जाने। तुम्हें इससे क्या? क्या इस उपमा से जिज्ञासा बंद हो जाती है? इसी दृष्टांत को बढ़ाया जाए तो जो उपदेशक जी कह रहे हैं उसके विरुद्ध कई बातें निकल आवें। घड़ी देखना तो सिखा दो, उसमें तो जन्म और कर्म की पख ना लगाओ, फिर दूसरे से पूछने का टंटा क्यों? गिनती हम जानते हैं, अंक पहचानते हैं, सुइयों की चाल भी देख सकते हैं, फिर आंखें भी तो हैं, हमें ही ना देखने दो। पड़ोसियों की घड़ियों में दोपहर के दो दोपहर के बारह बजे हैं, आपकी घड़ी में आधी रात है। जरा खोलकर देखना लेने दीजिए कि कौन सा पेच बिगड़ रहा है। यदि पुर्जे ठीक हैं और आधी रात ही है तो हम फिर सो जाएंगे, दूसरी घड़ियों को गलत ना मान लेंगे, पर जरा देख तो लेने दीजिए।
पुर्जे खोलकर फिर ठीक करना उतना कठिन काम नहीं है। लोग सीखते भी हैं, सिखाते भी हैं। अनाड़ी के हाथ में चाहे घड़ी मत दो, पर जो घड़ी साजी का इम्तहान पास कराया है उसे तो देखने दो। साथ ही यह भी समझा दो कि आपको स्वयं घड़ी देखना, साफ करना और सुधारना आता है भी कि नहीं। हमें तो धोखा होता है कि परदादा की घड़ी जेब में डाले फिरते हो, वह बंद हो गई है, तुम्हें न चाबी देना आता है न पुर्जे सुधारना, तो भी दूसरों को हाथ नहीं लगाने देते इत्यादि। तो यह था लघु निबंध घड़ी के पुर्जे। अब तीसरा, ढेले चुन लो। शेक्सपियर के प्रसिद्ध नाटक मर्चेंट ऑफ वेनिस में पोर्शिया अपने वर को बड़ी सुंदर रीति से चुनती है। बबुआ हरिश्चंद्र के दुर्लभ बंधु में पुरुषी के सामने तीन पेटियां हैं, एक सोने की, दूसरी चांदी की, तीसरी लोहे की। तीनों में से एक में उसकी प्रतिमूर्ति है। स्वयंवर के लिए जो आता है उसे कहा जाता है कि इनमें से एक को चुन ले। अकड़बाज सोने को चुनता है और उल्टे पैरों लौटता है। लोभी को चांदी की पिटारी अंगूठा दिखाती है। सच्चा प्रेमी लोहे को छूता है और घुड़दौड़ का पहला इनाम पाता है। ठीक ऐसी है लॉटरी वैदिक काल में हिंदुओं में चलती थी। इसमें नर पूछता था, नारी को बूझना पड़ता था। स्नातक विद्या पढ़कर नहा धोकर माला पहनकर सेज पर जोग होकर किसी बेटी के बाप के यहाँ पहुंच जाता। वह उसे गौ भेंट करता। पीछे वह कन्या के सामने कुछ मट्टी के ढेले रख देता, उसे कहता इनमें से एक उठा ले, कहीं सात, कहीं कम, कहीं ज्यादा। नर जानता था कि ये ढेले कहाँ कहाँ से लाया हूँ और किस किस जगह की मट्टी इनमें है। कन्या न जानती थी। यही तो लॉटरी की बुझव्वल ठहरी। वेदी की मट्टी, गौशाला की मट्टी, खेत की मट्टी, चौराहे की मट्टी, मसान की धूल, कई चीजें होती थीं। बूझो मेरी मुट्ठी में क्या है, चित्त या पट। यदि वेदी की ढेली वेदी का ढेला उठा ले, यदि वेदी का ढेला उठा ले तो संतान वैदिक पंडित होगा, गोबर चुना तो पशुओं का धनी होगा। खेत की मिट्टी छू ली तो जमींदार पुत्र होगा। मसान की मट्टी को हाथ लगाना बड़ा अशुभ था। यदि वह नारी ब्याही जाए तो घर मसान हो जाए, जन्म भर जलाती रहेगी। यदि एक नर के सामने मसान की मट्टी छू ली तो उसका यह अर्थ नहीं कि उस कन्या का कभी ब्याह ना हो। किसी दूसरे नर के सामने वह वेदी का ढेला उठा ले और ब्याह ही जाए। बहुत से गृह सूत्रों में इस ढेलों की लॉटरी का उल्लेख है। आश्वलायन, गोभिल, भारद्वाज सभी में तो है। जैसे राजपूतों की लड़कियां पिछले समय में रूप देखकर जस यानी यश सुनकर स्वयंवर करती थीं।
वैसे वैदिक काल के हिंदू ढेले छुआकर स्वयं पत्नी वरण करते थे। आप कह सकते हैं कि जन्म भर के साथी की चुनावट मट्टी के ढेलों पर छोड़ना कैसी बुद्धिमानी है। अपनी आंखों से जगह देखकर अपने हाथ से चुने हुए मिट्टी के डगलों पर भरोसा करना क्यों बुरा है? और लाखों करोड़ों कोस दूर बैठे बड़े बड़े मट्टी और आग के ढेलों मंगल और शनिच्चर और बृहस्पति की कल्पित चाल के कल्पित हिसाब का भरोसा करना क्यों अच्छा है? यह मैं क्या कह सकता हूँ। बकौल वात्स्यायन, आज का कबूतर अच्छा है कल के मोर से, आज का पैसा अच्छा है कल के मोहर से। आंखों देखा ढेला अच्छा ही होना चाहिए लाखों कोस की तेज पिंड से। बकौल कबीर के, पत्थर पूजे हरि मिले तो तू पूज पहाड़, इससे तो चक्की भली पीस खाए संसार। तो यह था तीसरा और आखिरी निबंध इस पाठ का। पाठ की प्रश्न अभ्यास। पहला निबंध बालक बच गया, इसके प्रश्न कुछ इस प्रकार होंगे। पहला, बालक से उसकी उम्र और योग्यता से ऊपर के कौन कौन से प्रश्न पूछे गए। दो, बालक ने क्यों कहा कि मैं यावत जन्म लोक सेवा करूंगा। तीसरा, बालक द्वारा इनाम में लड्डू मांगने पर लेखक ने सुख की सांस क्यों भरी। चौथा, बालक की प्रवृत्तियों का गला घोटना अनुचित है। पाठ में ऐसा आभास किन स्थलों पर होता है कि उसकी प्रवृत्तियों का गला घोटा जाता है। प्रश्न पाँच, बालक बच गया, उसके बचने की आशा है क्योंकि वह लड्डू की पुकार जीवित वृक्ष के हरे पत्तों का मधुर मरमर था, मरे काठ की अलमारी की सिर दुखाने वाली खड़खड़ाहट नहीं। कथन के आधार पर बालक की स्वाभाविक प्रवृत्तियों का उल्लेख कीजिए। घड़ी के पुर्जे निबंध के प्रश्न कुछ इस प्रकार हो सकते हैं। पहला, लेखक ने धर्म का रहस्य जानने के लिए घड़ी के पुर्जे का दृष्टांत क्यों दिया है? दो, धर्म का रहस्य जानना वेद शास्त्रज्ञ धर्माचार्यों का ही काम है। आप इस कथन से कहाँ तक सहमत हैं? धर्म संबंधी अपने विचार व्यक्त कीजिए। प्रश्न संख्या तीन, घड़ी समय का ज्ञान कराती है, क्या धर्म संबंधी मान्यताएं या विचार अपने समय का बोध नहीं कराते? प्रश्न संख्या चार, घड़ी साजी का इम्तहान पास करने से लेखक का क्या तात्पर्य है? प्रश्न संख्या पाँच, धर्म अगर कुछ विशेष लोगों, वेद शास्त्रज्ञ, धर्माचार्यों, मठाधीशों, पंडित पुजारियों की मुट्ठी में है तो आम आदमी और समाज से उससे क्या संबंध होगा? आम आदमी और समाज का उससे क्या संबंध होगा? अपनी राय लिखिए। प्रश्न संख्या छः, जहां धर्म पर कुछ मुट्ठी भर लोगों का एकाधिकार धर्म को संकुचित अर्थ प्रदान करता है, वहीं धर्म का आम आदमी से संबंध उसके विकास और विस्तार का द्योतक है। तर्क सहित व्याख्या कीजिए।
प्रश्न संख्या सात, निम्नलिखित का आशय स्पष्ट कीजिए। वेद शास्त्रज्ञ धर्माचार्यों का ही काम है कि घड़ी के पुर्जे जाने, तुम्हें इससे क्या। दूसरा कथन, अनाड़ी के हाथ में चाहे घड़ी मत दो, पर जो घड़ी साजी का इम्तहान पास कर आया है उसे तो देखने दो। ग यानी तीसरा कथन, हमें तो धोखा होता है कि परदादा की घड़ी जेब में डाले फिरते हो, वह बंद हो गई है, तुम्हें न चाबी देना आता है न पुर्जे सुधारना, तो भी दूसरों को हाथ लगाने नहीं देते। ढेले चुन लो निबंध से प्रश्न। पहला, वैदिक काल में हिंदुओं में कैसी लॉटरी चलती थी जिसका जिक्र लेखक ने किया है। प्रश्न संख्या दो, दुर्लभ बंधु की पेटियों की कथा लिखिए। प्रश्न संख्या तीन, जीवन साथी का चुनाव मिट्टी के ढेलों पर छोड़ने के कौन-कौन से फल प्राप्त होते हैं। प्रश्न संख्या चार, मिट्टी के ढेलों के संदर्भ में कबीर की साखी की व्याख्या कीजिए। पत्थर पूजे हरि मिले तो तू पूज बहार, इससे तो चक्की भली पीस खाए संसार। प्रश्न संख्या पाँच, निम्नलिखित का आशय स्पष्ट कीजिए। क, अपनी आंखों से जगह देखकर अपने हाथ से चुने हुए मिट्टी के ढेलों पर भरोसा करना क्यों बुरा है, और लाखों करोड़ों दूर कोस दूर बैठे बड़े-बड़े मिट्टी और आग के ढेलों, मंगल शनिचर और बृहस्पति की कल्पित चाल के कल्पित हिसाब का भरोसा करना क्यों अच्छा है। ख, आज का कबूतर अच्छा है कल के मोर से, आज का पैसा अच्छा है कल की मोहर से। आंखों देखा ढेला अच्छा ही होना चाहिए लाखों कोस के तेज पिंड से। इस पाठ में बालक बचकिया निबंध से एक और प्रश्न महत्वपूर्ण है कि रटंत विद्या से आप क्या समझते हैं, या बच्चे की जो स्वाभाविक प्रवृत्तियां होती हैं उसके विकास में रटना या रटंत विद्या किस प्रकार बाधक होती है, तो उस पर भी एक आप अच्छे से प्रश्न तैयार कर लीजिए। और उसके बाद हम देखते हैं शब्दार्थ और टिप्पणी। वार्षिकोत्सव, वार्षिक वर्ष में मनाया जाने वाला उत्सव, सालाना जलसा। नुमाइश, प्रदर्शनी या दिखावा। कोल्हू, तेल निकालने की मशीन जिसमें बैल बांधकर तेल निकाला जाता है। यावजन्म मीन्स जीवन भर। उल्लास, हर्ष, खुशी। कुर्सीनामा, राज की अवधि। कान ढलकाकर, कान खोलकर। दृष्टांत, उदाहरण। टंटा, झंझट या संकट। घड़ी साजी, घड़ी बनाने की कला या घड़ी को मरम्मत करने का गुर।
मर्चेंट ऑफ वेनिस शेक्सपियर का एक प्रसिद्ध नाटक है। पोर्शिया शेक्सपियर के नाटक मर्चेंट ऑफ वेनिस की नायिका। प्रतिमूर्ति प्रतिमा या उसके जैसा ही। अकड़बाज अकड़ने वाला, अपने फैसले को ही सही मानने वाला या अपने आगे किसी की न मानने वाला। जस यश या कीर्ति। मिट्टी के डगले मिट्टी के ढेले। यह पाठ यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद।